विशेष्टा आप लोगों को सबसे पहले शुब कामनाई देता हूं आर्थिक बदाईयां देता हूं कि आपकी रैंक डिसाइड हो चुकी है और आपके रैंक अपियर होने लगे हैं आपके स्कोर कार्ट पे जी हां और आपके भारांक हैड होने के बाद टोटल आपकी जो मे बहुत इंपोर्टेंट होने वाला वीडियो शेशन बने रहे हमार साथ स्टेट इन और एजुकेशनल तो चली वीडियो शुरू करते हैं तो मित्र यूपीपेट 2019 का कल रात में बोला गया था कि कल रात में जारी कर दिया जाएगा तो जैसा बोला गया था वैसा ही आपकी ओवराल मेरिट बना दी गई क्योंकि पहले आपके पिपर वन और पिपर टू की मार्क्स एड होके जो नंबर आते थे उसमें भारांग की गणना नहीं हुई ती इसलिए ओवराल मेरिट आपकी नहीं बनी थी अब भारांग की गणना के बाद ओवराल आपके अंक दर्शा लगें रही है फिर य से बाद आप जंडरल में तो आपकी जर्रलैंग कोई कंटेगरी रैंक नहीं इसके एलावां अगर आपकी केटरी रेंक जैसे आप ऊविछा हां चुचुं दे anno zouने चायए हैं उसके पहले और आपकी जर्ड़लोल अच्च्ट की तूस हो जाएगी इस तो आप जिब जाते थे यूपीबीड की यूपीबीड डॉट इन वेबसाइट जिसकी लिंक डेस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा तो वहाँ पर आप जाते थे तो अपना स्कूर कार्ट जहां से चिक्किए थे पेपर वन और पेपर टू का अब वहाँ पर साइड में और उस्ओं से पल prick चाहते हैं तो आप डायरेट उस पे विजिट कर सकते हैं तो मैं डायरेट सरकार रिजूट पर जाता पहीं और हमको चलना है डारेट हम को चलना है रिजद declared तो इसे पर हम क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद सबसे नीचे आने के बाद यहां पर लिखा हुआ download result with scorecard पहला option है इस पर हम क्लिक कर देते हैं तो इस पर हमने क्लिक कर दिया है और यह प्रुफामा आपके पास आ जाएगा जो भी है और यह आपकी user ID और पासवर्ड आपको इंटर करना पड़ेगा ठीक है user ID पासवर्ड आप इंटर करेंगे तो मैं दिखा देता हूँ कि आप option क्या क्या आएंगे है ना तो वेट करिए थोड़ा मैं options दिखा देता हूँ कि कौन-कौन से options आपको देखने को मिलेंगे user ID और पासवर्ड डालने के बाद आपका scorecard scorecard के लावाँ आपका rank सारी चीज़ें आप दिखने को मिल सकती है आपको तो इन दुनों को डालने के बाद आपके user ID और पासवर्ड डालने के बाद आपके पास कुछ ऐसा type का खुल जाता था ठीक है तो application detail रहती तो applicant detail फिर application आपको प्रिंट करना है तो यहां पर score detail और यहां पर all है ना तो हम मैं all प्लिक करता हूं तो all प्लिक करने के पास आपको डिर सारी चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी तो इसी में आपकी scorecard में ही आपकी detailing मिल जाएगी तो scorecard पर जैसे क्लिक करते हैं तो यहां पर option आजाता है click here to download scorecard और जैसे पर करते हैं तो आपका PDF डाउनलोड हो जाएगा जिसमें आपकी rank आपर निर्धारित है तो अपने अपने rank ज़रूर बताईएगा और जितना ज़ लोगों को हारदिक बताई हैं congratulations best of luck for future thanks a lot